सतगुरु रूपी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. सतगुरु माता जी का लख लख शुक्राना करते हैं, जिनकी अपार कृपा से ये सुंदर घड़ियाँ व्यतीत हो रही हैं। सच्चे पातशाह इसी तरह आप जी की कृपा हर एक जीव के ऊपर बरसती रहे। जो ये रहमतों की बारिश हो रही है, सच्चे पातशाह ये हर किसी के हिस्से में ये रहमत आए। और दासी सतगुरु माता जी के आशीर्वाद से जो ये विचार आप जी के चरणों में एक story के थ्रू रखना जा जा रही है, रखने जा रही है, आप जी ये प्रवान करना। अगर दासी से कोई गलती हो जाए तो क्षमा करना। इस story में हमें यही समझाया गया है कि जब भगत भगवान की बात मानते हैं और भगवान को इतना खुश कर लेते हैं, जिस तरह कहते हैं कि जो बच्चा होता है वो अपने पेरेंट्स की बात मानता है तो वह पेरेंट्स का लायक बच्चा कहलाता है। ये नहीं जो बच्चे कहना नहीं मानते, नालायक बच्चे होते हैं, उन्हें पेरेंट्स छोड़ देते हैं, छोड़ते नहीं हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा प्यार लायक बच्चे को ही करते हैं जो उनके कहे अनुसार उनका कहना मानकर चलता है। इसी तरह जो भगत भगवान का सहारा लेते हैं, भगवान की बात को हूबहू मानकर चलते हैं, उनके ऊपर इस सतगुरु निरंकार की कृपा बरसती है। ये नहीं जो कहना नहीं मानते उन पर रहमत नहीं होती, उन्हें सतगुरु प्यार नहीं करते। प्यार तो करते हैं पर इतना प्यार नहीं करते जो सतगुरु के कहे अनुसार कर्म करता है। तो सतगुरु निरंकार को ऐसे भगत की हर बात माननी पड़ती है। जो भगत कह देता है, जो भगत आशीर्वाद किसी को भी दे देता है, वो आशीर्वाद सतगुरु निरंकार को पूर्ण करना होता है, चाहे वो उस महात्मा की किस्मत में हो या ना हो, लेकिन सतगुरु को वो बात पूरी करनी पड़ती है। sampuran avtar vani में भी शहंशाह जी ने कहा है, सारी दुनिया वस भी तेरे, तू भगतां दे वस करतार। सारी दुनिया को इस सतगुरु निरंकार ने अपने वश में किया हुआ है, लेकिन भगत अपनी भक्ति से, अपनी भक्ति भावना से सतगुरु निरंकार को अपने वश में कर लेते हैं। कहते हैं कि सतगुरु की शरण में जो भी आया, चाहे वो पापी, चोर, डाकू, कसाई कोई भी था, सतगुरु ने उसके भाव बदल दिए तो उसको संत महात्मा बना दिया। ये बख्शन हारा है, ये बख्श लेता है। जो भी इसकी शरण में आ जाता है, जो शरण आवे तिस कंठ लगावे, जो भी इसकी शरण में आता है ये उसे संत महात्मा बना देता है, उसको अपने गले से लगा लेता है। अगर ऐसा ना होता तो कहते हैं कि जो पापी, कपटी, चोर, मूर्ख इंसान होते, ये तो कभी भी संत बन ही ना सकते। सतगुरु तो कहते हैं कि सतगुर दाता दर आयां दी झोली छिन विच भर दिंदा ए, अखां तो जट पर्दा ला के नूरे चानन कर देंदा है। सतगुरु का तो काम है झोलियां भरनी है, ब्रह्म ज्ञान देना है। ये इसी काम के लिए ही सतगुरु आया है और सारे संसार के लिए आया है। ये किसी के पाप गुनाह नहीं देखता, ये सिर्फ देखता है तो भक्ति भावना देखता है। जो श्रद्धा भाव से सतगुरु के चरणों में समर्पित हो जाता है, ये उसके अपने चरणों में जगह दे देता है। अब राजा जनक जी थे, उनके पास धन दौलत भी बहुत थी, राजा थे वो, लेकिन जब उन्होंने इस परमपिता परमात्मा को जाना, उन्होंने इस धन दौलत को बिल्कुल ऐसे राजा जनक ने कर दिया कि मेरे लिए तो मिट्टी के समान है और जो ये भगवान का सिमरन है यही मेरे लिए सब कुछ है। तो यहाँ पर सिर्फ भक्ति भावना देखी गई। धन धन राजा जनक जिन सिमरन कियो विवेक, धन धन राजा जनक है जिन्होंने इतना सिमरन किया। उनके पास धन दौलत भी थी और उनके पास दुनिया भी धन दौलत भी थी और उन्होंने राम नाम रूपी धन दौलत भी इकट्ठी कर ली। इसी तरह कबीर जी, कबीर जी के पास धन दौलत ये माया रूपी धन दौलत नहीं थी, लेकिन राम नाम रूपी धन दौलत उनके पास बहुत थी। तो राजा जनक जी और कबीर जी में कोई फ़र्क नहीं था, दोनों ही शहंशाह कहलाए, दोनों के पास राम नाम रूपी धन था। तो कहने का भाव, दासी का कहने का भाव यही है, ये राम रतन रूपी धन ही साथ जाना है। जिसके पास ये है राम रतन धन, जिससे पल्ले सोई सच्चे शाह, जिसके पास ये राम रतन धन है वही सही मायनों में वो शहंशाह है। तो यहाँ पर यही समझाया गया है, चाहे कोई धन दौलत से, चाहे किसी के पास ज़्यादा धन दौलत नहीं है या है, यहाँ पर उसी की भक्ति परवान है जो श्रद्धा भाव से अपना समर्पित होकर सतगुरु के चरणों से जुड़ जाता है और सतगुरु के कहे अनुसार भक्ति करता है। सतगुरु निरंकार कभी भी ये नहीं देखता कि इसके पास धन दौलत है या नहीं, ये तो सिर्फ भाव का भूखा है। सतगुरु निरंकार कि कहते हैं कि अगर ये यही धन दौलत देखता ये भगवान, तो फिर तो गरीब लोग तो तरसते ही रह जाते, फिर अमीर लोग तो इसे अपनी तिजोरी में ही बंद कर लेते। लेकिन ये भक्ति भावना देखता है, जो संपूर्ण शुद्ध शुद्ध हृदय से सतगुरु का हो जाता है, सतगुरु निरंकार उसको अपने चरणों में जगह देकर ऐसे उसकी जय जयकार संसार में भी करवाता है और अगला उसका लोक भी और परलोक भी सुखी कर देता है। ऐसे ही दासी एक सदना कसाई की स्टोरी आप जी के चरणों में रखने जा रही है। एक सदना कसाई नाम का एक सदना कसाई नाम का इंसान था, वह बहुत ही ईमानदार था। वो भगवान के नाम कीर्तन में मस्त रहता था। कसाई इसलिए बोला गया क्योंकि वो ये मांस वगैरह का व्यापार करता था। यहाँ तक कि कहते हैं कि वो भगवान के नाम के कीर्तन में इतना मस्त रहता था यहाँ तक कि वह मांस को बेचते हुए भी यह इस भगवान का ही नाम जपता रहता था, इसी को ही हर पल याद करता रहता था, भगवान का गुणगान करता रहता था। एक दिन वह अपनी धुन में कहीं जा रहा था कि उसके पैर से कोई पत्थर टकराया और वह रुक गया। उसने देखा एक काले रंग के गोल पत्थर से उसका पैर टकरा गया है। उसने वह पत्थर उठा लिया और अपनी पॉकेट में रख लिया, यह सोचकर कि यह मीट मांस तोलने के काम आएगा। वापिस आकर उसने वह पत्थर मांस के वजन को तोलने के काम में लगाया, यानी कि मीट के वजन को तोलने के काम में लगाया। कुछ ही दिनों में उसने समझ लिया कि यह कोई साधारण पत्थर नहीं है, जितना वेट उसको तोलना होता पत्थर उतने ही वेट का हो जाता। धीरे धीरे यह बात सारे शहर में फैलने लगी कि सदना कसाई के पास वेट करने वाला पत्थर है, वह जितना चाहता है पत्थर उतना ही तोल देता है, उतना ही वेट कर देता है। किसी को एक किलो मीट लेना होता है तो वह पत्थर एक किलो का ही हो जाता है। अगर किसी को दो किलो चाहिए तो वह पत्थर दो किलो के भार का ही हो जाता है। इस तरह यह बात सारे शहर में फैल गई। इस चमत्कार के कारण उसके यहाँ लोगों की भीड़ जुटने लगी। भीड़ जुटने के साथ ही सदना की दुकान की बिक्री बढ़ गई। यह बात एक ब्राह्मण तक भी पहुंची। हालांकि वह ऐसी अशुद्ध जगह पर जाना नहीं चाहता था जहां मांस बिकता हो, किंतु चमत्कारिक चमत्कारी पत्थर को देखने की उत्सुकता उसके उसे सदना कसाई की दुकान तक खींच लाई। दूर से खड़ा वह सदना कसाई को मीट तोलते देखने लगा। उसने देखा कि कैसे वह पत्थर हर प्रकार के वजन को बराबर तोल रहा था। ध्यान से देखने पर उसके शरीर के रोंगटे खड़े हो गए। भीड़ हटने के बाद ब्राह्मण सदना कसाई के पास गया। ब्राह्मण को अपनी दुकान में आया देखकर सदना कसाई खुश भी हुआ और हैरान भी हुआ और बड़ी नम्रता से सदना कसाई ने ब्राह्मण को बैठने के लिए स्थान दिया और पूछा कि वह उनकी क्या सेवा कर सकता है। ब्राह्मण बोला, तुम्हारे इस चमत्कारी पत्थर को देखने के लिए ही मैं तुम्हारी दुकान पर आया हूँ, या यूं कहे कि ये चमत्कारी पत्थर ही मुझे तुम्हारी दुकान तक लेकर आया है। बातों ही बातों में उन्होंने सदना कसाई को बताया कि जिसे पत्थर समझकर वह वो मीट तोल रहा है, मांस तोल रहा है, वास्तव में वो शालिग्राम ही है।
भगवान स्वरूप होता है। शालिग्राम जी को इस तरह गले कटे मांस के बीच में रखना व उनसे मांस तोलना बहुत बड़ा पाप है। सदना बड़े ही सरल स्वभाव का भगत था। ब्राह्मण की बात सुनकर उसे लगा कि अनजाने में मैं तो बहुत पाप कर रहा हूँ। उसने विनय प्रार्थना करके सदना ने वह शालिग्राम उस ब्राह्मण को दे दिया और कहा कि आप तो ब्राह्मण हैं, इसलिए आप ही इनकी सेवा करके इन्हें खुश करें। मेरे योग्य कुछ सेवा हो तो मुझे अवश्य बता देना बता देना। ब्राह्मण उस शालिग्राम पत्थर को बहुत इज्जत के साथ अपने घर ले आया। घर आकर उन्होंने श्री शालिग्राम को स्नान कराया, पंचामृत से अभिषेक करवाया और पूजा अर्चना शुरू कर दी। कुछ ही दिन बीते कि उस ब्राह्मण के सपने में श्री शालिग्राम जी आए और कहा, हे ब्राह्मण, मैं तुम्हारी सेवाओं से बहुत खुश हूँ, किंतु तुम मुझे उसी सदना कसाई के पास छोड़ आओ। सपने में ही ब्राह्मण ने कारण पूछा तो भगवान ने कहा कि तुम मेरी अर्चना पूजा तो करते हो, मुझे अच्छा लगता है, परंतु जो भगत मेरे नाम का गुणगान कीर्तन करते रहते हैं उनको मैं अपने आप को ही बेच देता हूँ। सदना तुम्हारी तरह मेरा पूजन नहीं करता है, परंतु वह हर समय मेरा नाम गुनगुनाता रहता है, जो कि मुझे अच्छा लगता है, इसलिए तो मैं उसके पास गया था। ब्राह्मण अगले दिन ही सदना कसाई के पास गया। वह उसको प्रणाम करके सारी बात बताई। वह श्री शालिग्राम जी को उन्हें सौंप दिया। ब्राह्मण की बात सुनकर सदना कसाई की आंखों में आंसू आ गए। मन ही मन उसने मांस बेचने खरीदने के काम को छोड़ दिया और निश्चय किया कि वह भगवान का भजन ही करेगा। यदि मेरे ठाकुर को कीर्तन पसंद है तो मैं अपना अधिक से अधिक समय नाम कीर्तन में ही लगाऊंगा। हाँ संगत जी, इस story से हमें यही सीखने को मिला है कि हम हर समय सतगुरु निरंकार का सिमरन करते रहें। जब हम इसके एहसास में रहेंगे तो ये सतगुरु निरंकार बहुत खुश होगा। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज भी अक्सर हमें यही समझाते थे कि हमने हर समय इस निरंकार का एहसास रखना है, अपने फैमिली के साथ बैठकर भी सिमरन करना है और काम धंधा करते हुए भी सिमरन करना है। तो सतगुरु बाबा जी ने यह भी समझाया कि रात को जब हम सोने लगते हैं तब भी हमने सिमरन करना है और जब हम सुबह उठते हैं तब भी सिमरन करना है, तो वो हमारा चौबीस घंटे का ही सिमरन, हर समय का ही सिमरन हो जाएगा। इस तरह सतगुरु बाबा जी ने भी हमें यही समझाया और इस story से भी हमें यही सीखने को मिला है, अगर हम सच्चे भाव से सतगुरु को पुकारते हैं तो ये सतगुरु निरंकार हमारा हो जाता है। इसलिए हम शुद्ध भावना से संतों महात्माओं का सत्कार करें, आदर करें, उनकी सेवा करें और सिमरन करते चले जाएं। सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज ने भी हमें यही समझाया है। जो हमारा ये बुधवार को जो वर्चुअल जोनल समागम मथुरा, आगरा, पीलीभीत, सहारनपुर सात ब्रांचेज का जो हुआ है, तो उसमें भी सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज ने यही समझाया है कि सेवा, सिमरन, सत्संग ये तीनों हमारी भक्ति के पिलर्स हैं। तो हमने इनको करना है और इनको करते हुए हमने अपने गृहस्थ जीवन को भी निभाना है। हमने इनमें बैलेंस बना के रखना है। ये नहीं जैसे हमें पता है कि हमारे पास सेवा का हमें हुक्म मिला है, सेवा का हम हमें मौका दिया है, सतगुरु ने बख्शा है, तो हम उस समय जो सेवा की टाइमिंग दी गई है हम उससे पहले ही जो हमारे गृहस्थ के काम हैं, जैसे खाना बनाना है या घर के काम करने हैं, जो भी हमारे ज़रूरी काम होते हैं वो उस समय से पहले कर लें और सेवा भी करें और घर की घर गृहस्थी भी संभालें। इसी तरह सिमरन तो सतगुरु ने हमें कह ही दिया है कि हमने हर पल इसका एहसास रखना है। ये ब्रह्म ज्ञान सतगुरु का ये ब्रह्म ज्ञान ही इस निरंकार का एहसास हमारे दिलों में जगाता है। और इसी तरह फिर सत्संग कहा है, जिस तरह आजकल हमारी ये गुरु चर्चाएं हो रही हैं तो हमें पता भी है कि टाइमिंग क्या है, तो हम उस टाइमिंग में हम कोशिश करें कि जो हमारे ज़रूरी काम हैं वो हम कर लें। और वैसे भी हम सत्संग चलते फिरते हम सुनते रहें, लेकिन भवन के लिए सतगुरु माता जी ने हमें यहाँ आदेश दिया है। जैसे हम भवन में जाते हैं अपने घर से, तो हमारा जो समय है दो घंटे का सत्संग का, तो हम उस समय को इस तरह एडजस्ट करें कि हमारे जो फैमिली मेम्बर्स हैं वो भी हमसे खुश रहें और हम सत्संग को भी टाइम दे सकें। इस तरह हमने सत्संग, सेवा, सिमरन भी अपना करना है। ये जो धन है इसको भी इकट्ठा करना है और गृहस्थ धर्म का पालन भी करना है, ताकि हमारे जो फैमिली मेम्बर्स हैं वो भी हमारे खुश रहें, कोई भी उन्हें हमसे शिकायत ना हो। वो ये ना कहें कि हमें समय पर खाना नहीं मिला है, आप तो सत्संग में लगे रहते हो, सेवा में लगे रहते हो, सिमरन में लगे रहते हो। नहीं, हमने इन दोनों में बैलेंस बना के रखना है। इस तरह हमें सतगुरु माता जी ने समझाया है। जो जो भी सतगुरु माता जी के ये पावरफुल विचार हमें सुनने को मिल रहे हैं, हमने इनको अपने जीवन में धारण करके अपने घर को भी स्वर्ग बनाना है और अपनी लाइफ को भी हमने आनंदमयी बनाना है। इस तरह जो ये story थी इसमें भी यही समझाया गया है कि किस तरह प्रभु का नाम सिमरन करने से भगवान खुश हुए और भगवान ने उस ब्राह्मण को कहा कि मुझे तो वहीं पर छोड़ाओ, आप पूजा अर्चना जरूर करते हो लेकिन उनकी तरह आप भजन कीर्तन नहीं करते। और ऐसा सुनकर सदना कसाई ने जब ये बात सुनी तो उसने जो उसका बिजनेस वाला वो काम था उसने उसको छोड़ दिया और प्रभु के कीर्तन में लग गया कि अगर मेरे भगवान ऐसे खुश होते हैं तो मैं ऐसे ही खुश हूँ। लेकिन सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज ने भी हमें समझा दिया है कि हमने गृहस्थ धर्म का पालन करते हुए, अपने काम धंधा करते हुए, जिनके बिजनेस हैं, जॉब हैं, जो भी हैं, उनको करते हुए हमने ये सेवा सिमरन सत्संग के जो तीन पिलर्स सतगुरु ने हमें बताए हैं, इनको भी हमने समय समय पर करते चले जाना है। जैसा सतगुरु का आदेश आता है, जैसी भी टाइमिंग होती है, उसको हमने करते चले जाना है। साध संगत जी विचार करते हुए दासी से कई प्रकार की गलतियां हुई होंगी, दासी उन गलतियों के लिए आप जी के चरणों से क्षमा प्रार्थी है और दासी सबके सुखों की कामना करते हुए सभी के लिए सिमरन करवाएगी। सभी मिलकर सिमरन में साथ देना जी। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए सतगुरु माता सुदीक्षा सविंदर हरदेव जी महाराज की जय। निरंकारी राजमाता गुरु बचन अवतार की जय। साध संगत जी प्यार से कहना धन निरंकार।